श्री महामत कहे ए साथ जी, याद करो धनी तुम, उतरी मेहर हक से, जगाओ अपनी आत्म, जगाओ अपनी आत्म। प्राणधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने सुना कि श्री जी साहब दिल्ली में है और वहाँ वेद और कतेब दोनों पक्ष के एकीकरण का कार्य चल रहा है। हमने दोनों मत में किस प्रकार की समानताएं हैं वो भी सुनी। मिलावट के कारण भिन्न भिन्न धर्म ग्रंथों में किस प्रकार की विकृतियां हैं वह भी सुनी। और औरंगजेब को जगाने के लिए जितने प्रयास किए गए उसको भी सुना। अभी तो उस प्रयास की शुरुआत ही है और उसमें भी आठ महीने बीत चुके हैं। तो श्री जी ने सोचा कि इस तरह से दिल्ली में ही बिना किसी परिणाम के इतने लंबे समय तक रहना उचित नहीं है, इससे अच्छा तो यहाँ से कहीं और जाया जाए, साथ में और जगह पर भी जागनी हो, अन्य लोगों तक भी ज्ञान पहुँचे और औरंगजेब को संदेश पहुँचाने का कार्य भी साथ-साथ में चलता रहे। यह विचार कर रहे थे और इसी बीच एक ऐसी घटना हुई कि सूरत में रहने वाले एक सुंदर साथ थे, उनका नाम है लक्ष्मीदास जी। वो अपने परिवार को साथ लेकर के दिल्ली पहुंचते हैं। दिल्ली जाकर श्री जी के चरणों में अपने आप को सौंप देते हैं और एक दिन लक्ष्मीदास जी के घर में एक आड़ी का लीला, चमत्कारी लीला होती है। उनके घर में राज जी दर्शन देना शुरू कर देते हैं, भोजन ग्रहण करते हैं, भोग ग्रहण करते हैं प्रत्यक्ष रूप से। और अब उनके मन में लक्ष्मीदास जी की हांसी करने का विचार आता है।
तो वो कहते हैं कि लक्ष्मीदास, आज से आठवें दिन तुम्हारे तन से सकुमार की जागनी होगी। उन्होंने आकर के श्री जी से ये बात कही कि राज्य ने दर्शन दे करके मुझे कहा है कि आज से आठवें दिन मेरे माध्यम से सकुमार की जागनी होगी। तो श्री जी ने क्या सोचा कि ये तो बहुत ही अच्छी बात है, जिसको जगाने के लिए हम आठ महीने से प्रयास कर रहे हैं, अब आठवें दिन ऐसा हो जाएगा तो बहुत अच्छी बात है। ऐसी राज्य की कृपा हर किसी पर नहीं होती है। और कह, श्री जी कह रहे हैं कि जिसके ऊपर भी ऐसी कृपा हो, अर्थात जिसके द्वारा भी जागनी कार्य होना हो, वो मेरे से आगे बढ़कर कोई कार्य करना चाहे तब भी मुझे स्वीकार है। या अगर ये कहता है कि नहीं मैं आगे तो नहीं रह सकता, पर बराबरी में बैठ करके काम करूँगा, बराबरी में रह करके जागनी का कार्य करूँगा, तब भी मुझे स्वीकार है। तो लक्ष्मीदास जी कहते हैं कि चलो मैं आगे तो नहीं बैठ सकता, लेकिन जब मेरे द्वारा राज्य इतना बड़ा कार्य करा ही रहे हैं तो आपके बराबरी में जरूर बैठ सकता हूं। अब बराबरी में बैठे तो दो तीन दिन तक लगातार भीम भाई और श्याम भट्ट ये ताना मारने लग गए, क्योंकि श्री जी के बराबर में बैठा है, श्री जी साक्षात अक्षरातीत, उनके बगल में बैठने वाले के लिए भी कहते हैं धाम के धनी लक्ष्मीदास जी महाराज को प्रणाम। इस तरह से व्यंग्य करते हैं। अब एक दिन हुआ, दो दिन हुआ, लक्ष्मीदास जी भी बेचारे मन ही मन सोच रहे होंगे कि चलो अभी तो मजाक उड़ा लो, आठवें दिन जब मेरे से जागनी होगी तब तुम्हें पता चलेगा। लेकिन जब आठवें दिन राज जी दर्शन देते हैं, जब लक्ष्मीदास जी कहते हैं कि राज जी आपने आठवें दिन की बात कही थी, चलिए आज मुझसे जागनी कराइए, तो वहीं अंतर्ध्यान हो जाते हैं। अब जागनी तो नहीं हुई। उधर श्री जी के पास पहुंचते हैं, सुंदर साथ भी पूछ रहे होंगे कि कहाँ गई जागनी, कहाँ गई सकुमार की आत्मा, पर हुई नहीं। लक्ष्मीदास जी की हंसी हुई। अब इसमें कई बार मन में ये प्रश्न आ सकता है कि राज जी भी झूठ बोल सकते हैं क्या? क्या परमात्मा झूठ बोल सकता है? वास्तविकता ये है कि वार की दृष्टि से देखें तब भी दिन सात ही होते हैं, और लीला की दृष्टि से जब हम कहते हैं पहले दिन ब्रज में, दूसरे दिन रास में, तीसरे दिन अरब की लीला, चौथे दिन श्री देवचंद्र जी की, पांचवें दिन श्री जी की, छठे दिन ब्रह्म मुनियों की, सातवें दिन न्याय की लीला, तो आठवां दिन तो कोई है ही नहीं। ये तो हम सब सुंदर साथ को इंद्रावती जी की शोभा बताने के लिए, श्री प्राणनाथ जी के स्वरूप की पहचान कराने के लिए लक्ष्मीदास जी को माध्यम बना करके बताया गया कि वाणी कह रही है कि इंद्रावती मेरे अंगे संगे, इंद्रावती मेरा अंग, जो अंग सौंपे इंद्रावती को ताय प्रेमे खिलाऊं रंग। सुख लेऊं सुख देऊं, सुख में जगाऊं साथ, इंद्रावती को उपमा मैं दई अपने हाथ। सारी शोभा इंद्रावती जी को है, जागने की सारी शोभा उनको है। आज वर्तमान में भी यदि किसी के द्वारा जागनी कार्य हो रहा है तो इसकी शोभा भी महामती जी को ही है। ये बताने के लिए लक्ष्मीदास जी की हंसी हुई कि वाणी में जो बात लिखी जा चुकी है उसके विरुद्ध में कोई कुछ भी कहे तुम उस पर विश्वास मत करना, तुम वाणी पर विश्वास करना। और वर्तमान में बहुत सारे सुंदर साथ का समूह ऐसा है कि महामती जी के स्वरूप की पहचान नहीं करता है, प्राणनाथ जी के स्वरूप को नहीं पहचानता है। जिन परमहंसों से उन्होंने तारतम्य लिया है, जिन परमहंसों से वो जुड़े हैं, उनको ही वह सर्वस्व मानते हैं। देखिए, वास्तविकता यह है कि जिस समय किसी परमहंस के तन से जागने की लीला हो रही हो तो वहां उन्हें राज्य का ही स्वरूप मान करके उस समय तक सेवा करनी चाहिए, पर विशेष तो मूल स्वरूप ही है और मूल स्वरूप ने सारी शोभा यहाँ पर महामती जी को दी है। होता क्या है, कोई बाबा दयाराम जी से जुड़ा है तो वो सोचेगा कि नहीं, दयाराम बाबा सबसे बड़े हैं। कोई परमहंस महाराज श्री रामरतन दास जी, जिनको हम प्रेम से बड़े महाराज जी कहते हैं, उनसे जुड़ा होता है तो कहते हैं कि नहीं, बड़े महाराज जी तो प्राणनाथ जी से भी बड़े हैं, महामती जी से भी बड़े हैं। एक को कोई सुंदर साथ हुए महाराज जी के समय में, उन्होंने कोई ग्रंथ लिख दिया हमजम स्वरूप करके, प्रताप जी। अब उन्होंने उसमें इंद्रावती जी को, महामती जी को इस तरह से वर्णित कर रखा है कि उसको पढ़ करके यदि उस पर कोई विश्वास लाता है तो शर्म आएगी।
जबकि वास्तविकता यह है कि राज्य ने सारी की सारी शोभा इंद्रावती जी को दी है और जिस वाणी में ये सब लिखा है तो ऐसे सुंदर साथ वाणी को भी नकार देते हैं, बोलते हम वाणी नहीं मानते, हम तो महाराज जी को मानते हैं। जबकि बड़े महाराज जी स्वयं सोनगिर से इस ब्रह्मवाणी को सिर पर रखते हुए शेरपुर तक लेके आए थे, सिर पर रख के। सोनगिर पड़ता है महाराष्ट्र में, पैदल यात्रा की उन्होंने। जब भी रात को यदि कहीं पर आराम करना होता था तो सम्मान पूर्वक ऊंचे स्थान पर पेड़ में रखते थे और वो नीचे आराम करते थे, कभी जमीन पर नहीं रखा, उस सम्मान के साथ लेकर के आए। हम सेवा पूजा में वाणी के लिए कहते हैं आरती अंग चतुर्दश केरी, पांच स्वरूप मिल एक भैरी। तो ये ब्रह्मवाणी राज्य का साक्षात वांग्मय अर्थात ज्ञानमय स्वरूप है। इसके विरुद्ध कोई भी कुछ भी कहे हमें सुनना नहीं चाहिए, हमें उस पर विश्वास नहीं लाना चाहिए। इसलिए लक्ष्मीदास जी को माध्यम बनाकर हम सबको ये शिक्षा दी गई कि मूल में जागनी ब्रह्मांड में वाणी की सर्वोपरि शोभा है। इस तरह लक्ष्मीदास जी की हंसी हुई। अब चूंकि श्री जी हृदय में ले चुके हैं, ये सोच चुके हैं कि अब दिल्ली से बाहर निकलना है, दिल्ली से चले सुंदर साथ के साथ और कुछ सुंदर साथ को दिल्ली में ही रखा, जो बच्चे हैं, जो बुजुर्ग हैं, महिलाएं हैं, उनको दिल्ली में ही रखा और अपने साथ कुछ नौजवान सुंदर साथ को लेकर के, नौजवान पुरुष सुंदर साथ को जो कि भागदौड़ करने में सक्षम है, ऐसे सुंदर साथ को लेकर दिल्ली से निकले और पहुंचे शाहजहांपुर बूढ़िया। पुराने समय में ये जो सहारनपुर है हमारा जिला है और आज वर्तमान में जो बुढ़िया पड़ता है जमुना नगर के आसपास, ये सारा एक ही क्षेत्र था आज से, क्योंकि लगभग 400 वर्ष पुरानी बात हो रही है। तो यहाँ पर श्री जी आए। हम सब का बड़ा सौभाग्य है कि हम, हमें ऐसे स्थान पर जन्म लेने का या फिर रह करके वाणी से जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। साक्षात अक्षरातीत जिस तन में विराजमान है वो इस स्थान से होते हुए आगे हरिद्वार गए थे। तो इस शाहजहांपुर बुढ़िया में श्री जी पहुंचे। तो जब वहां पहुंचे तो एक महामारी फैली थी। जैसे आज से, जैसे आज से 2-3 साल पहले कोरोना की महामारी चली, लगभग हर 100 वर्ष में ऐसी घटनाएं होती रहती हैं। कभी ब्लैक डेथ के नाम से प्लेग चलता है, कभी मिर्गी चलती है, कभी हैजा चलता है। बड़े महाराज जी के समय में हैजा की बीमारी चली थी। तो इस तरह से उस समय भी मिर्गी नाम की बीमारी चली थी, जिस जो अगर कोई मर जाता था उसको दफनाते थे और वापस आते थे या उसको जला के वापस आते थे शमशान घाट से, तब तक दूसरा कोई तैयार होता था। ऐसी अवस्था थी। तो वहाँ उस अवस्था को देखकर श्री जी चिंतन कर रहे थे कि इसको किस तरह से ठीक किया जाए। इतने में नागजी भाई एक सुंदर साथ हैं, उनको भी इस बीमारी ने पकड़ लिया। अब जीवन और मृत्यु से जूझ रहे हैं तो श्री जी ने क्या किया, अपना जोश दिया, अपने जोश की शक्ति दी, परम धाम का दर्शन कराया और अपने जोश की शक्ति से उस काल रूपी मिर्गी की बीमारी को समाप्त किया। और जैसे ही नागजी भाई की बीमारी ठीक हो गई, उनको माध्यम बना करके अब वो पूरी महामारी ही समाप्त हो गई। अब कोई बीमार नहीं रहा। उसके बाद कोई भी बीमार नहीं हुआ मिर्गी से। और वहां से शाहजहांपुर में कुछ समय तक रुक करके श्री जी विचार कर रहे हैं कि हरिद्वार में कुंभ का मेला लगने का समय है, महाकुंभ का, उसके लिए जाना है। साथ साथ में ये भी सोचते हैं कि जहां जहां राजाओं का नाम सुना उन्होंने कि यहाँ पर अच्छा आसपास में कोई हिंदू राजा है, उनको जगाने के लिए किसी न किसी को भेजते हैं। तो शाहजहांपुर से निर्मल दास और उनके साथ में सहयोग के रूप में चार लोगों को भेजते हैं खड़कारी नाम के राजा के पास। वहाँ गए निर्मल दास जी, जा कर के दस बारह दिन तक रह करके देखा तो पता चलता है कि ये तो जागने योग्य व्यक्ति नहीं है, अध्यात्म में उसकी कोई रुचि नहीं है, धर्म में उसकी कोई रुचि नहीं है, इसलिए वहाँ से वो वापस आ जाते हैं। उधर श्री जी सोचते हैं कि औरंगजेब तक भी संदेश पहुंचाया जाए, क्योंकि वो भी तो साथ साथ में करना ही है। इसलिए जो बाईस प्रश्न तैयार किए गए थे उनको थोड़ा सा भाषा अंतर करके, अनुवाद करके भीम भाई और लालदास जी को भेजते हैं कि इसको लेकर के जाओ औरंगजेब के पास और संदेश दो। इतने में श्री जी को अंतः प्रेरणा होती है राज्य के जोश के माध्यम से कि अभी वो समय नहीं है, अभी चाहे तुम कितना भी प्रयास कर लो, ये प्रयास सफल नहीं होने वाला है। तो श्री जी ने कानजी भाई को भेजा और ऐसे समय में कांजी भाई पहुंचते हैं लालदास जी और भीम भाई के पास कि वो दिल्ली में प्रवेश करने ही वाले होते थे। और लालदास जी को भीम भाई को रोका, कहते हैं तुमको पैगाम देने का हुक्म हुआ मनसुख, कि आपको जो संदेश देने का जिम्मा दिया गया था उसको रद्द कर दिया गया है, अभी संदेश नहीं देना है। श्री जी ने कहलवाया है कि अभी हमें वहाँ आने दो, हम जब आएंगे मिल करके पहले तो विचार विमर्श करेंगे और फिर जैसी परिस्थिति होगी उस हिसाब से निर्णय लेंगे, अभी आपको कोई कार्य जल्दीबाजी में नहीं करना है। इस तरह से उन्होंने संदेश भिजवाया और स्वयं अब श्री जी एक महीने तक सहा-, सहारनपुर शाहजहांपुर बोड़िया में रहने के बाद पहुंचते हैं हरिद्वार। हरिद्वार में उस समय महाकुंभ का मेला लगा हुआ था। संवत था विक्रम संवत 1735 और शालिवाहन संवत था 1600। हमारे यहाँ अंग्रेजों के आने से पहले यही शक संवत और विक्रम संवत की ही गणना की परंपरा थी। और जब से अंग्रेज आए उन्होंने ग्रेगोरियन कैलेंडर का चलन इतना बढ़ा दिया कि आज किसी को पूछा जाए कि आज हिंदी महीना कौन सा चल रहा है, तो बहुत कम लोग बता पाते हैं कि ये सावन का महीना है कि भादों का महीना है। और जनवरी फरवरी सबको पता है, सब बोल देंगे कि अगस्त का महीना चल रहा है। तो विक्रम संवत और शक संवत के हिसाब से विक्रम संवत 1735 और शालिवाहन शक संवत 1600 चल रहा था। महाकुंभ का वहाँ पर मेला लगा हुआ था। अब प्रश्न यह है कि महाकुंभ क्या है। देखिए, पुराण में एक आलंकारिक कथा आती है कि अमरत्व की खोज में अथवा अमृत की खोज में देव और दानव ने मिलकर समुद्र का मंथन किया और उस समुद्र मंथन से 14 रत्न निकले। 14 रत्न में पारिजात वृक्ष है, उच्चैःश्रवा घोड़ा है, इंद्र का ऐरावत हाथी है, लक्ष्मी वहां से निकली है, धन्वंतरी वैद्य वहां से निकले हैं। ऐसे ऐसे करके 14 रत्न निकले। हलाहल विष भी वहीं से निकला, जिसके विषय में कहा जाता है कि शिवजी ने उसका पान किया था। और अंत में अमृत निकला।
फिर कहते हैं कि देव और दानव में उस अमृत को लेकर के कि पहले कौन पिएगा, लड़ाई छिड़ गई। देवताओं ने सोचा कि राक्षस हमेशा अत्याचार करते ही रहते हैं, यदि ये अमर हो गए तो समस्या हो जाएगी, इसलिए देवता अमृत को लेकर के भागे, दानव उनके पीछे पीछे भागे। तो इसी भाग दौड़ में आकाश मार्ग से भागते हुए पृथ्वी के चार स्थानों पर अमृत की कुछ बूंदें गिरी। ये पौराणिक मान्यता है। वे चार स्थान कौन-कौन से हैं? एक तो है हरिद्वार, दूसरा है प्रयागराज, तीसरा है उज्जैन और चौथा है नासिक। नासिक, उज्जैन, हरिद्वार और प्रयागराज, इन चार स्थानों में अमृत की बूंदें गिरी थी ऐसा कहा जाता है। और उसी अमृत की बूंद को पाने के लिए कुछ कुछ वर्षों में, वैसे तो बारह वर्ष में महाकुंभ का मेला लगता है, छह वर्ष में अर्धकुंभ का मेला भी लगता है, तो इस तरह से मेले लगते रहते हैं। और उस अमृत की बूंद को पाने के लिए कि किसी को मिल जाए, झगड़ा होता रहता है। सोचते हैं कि जो पहले कूद गया यदि उसी को मिल गया तो क्या होगा, इसलिए पहले कौन कूदेगा इस बात पर भी झगड़ा होता है। फिर सोचते हैं कि जिस साधु का अखाड़ा सबसे बड़ा होगा वो पहले कूदेगा, फिर उस बात को लेकर के झगड़ा होता है कि कौन सा अखाड़ा बड़ा है। ऐसे करके विवाद चलता ही रहता है। वास्तविकता क्या है कि इन चारों स्थानों में अमृत की बूंदें नहीं हैं। पहले तो ये समझे कि समुद्र मंथन क्या है। देखिए, ये भवसागर ही समुद्र है, इसमें अच्छे लोग भी रहते हैं और बुरे लोग भी रहते हैं। अच्छे लोग देवत्व का प्रतीक है और जिसके अंदर बुराई है वह दानव का प्रतीक है अथवा दैत्य का प्रतीक। इस संसार में अमरत्व पाने की इच्छा किसको नहीं होगी बताइए? सबको है। सभी अमरत्व पाना चाहते हैं, सब अमर होना चाहते हैं। मृत्यु से हर कोई डरता है, हर कोई। ऐसा कोई नहीं होगा जो ये कह सके कि मुझे मृत्यु से डर नहीं लगता है। सबको लगता है। कोई भले ही शब्दों से ये कह दे कि नहीं मुझे मृत्यु से डर नहीं लगता, पर अचानक से पता चल जाए कि नहीं तुम्हारी मौत होनी है, तब पता चलता है कि सच में डर लगता है कि नहीं। हाँ, ब्रह्मज्ञानी व्यक्ति मृत्यु से नहीं डरता है, पर उस विषय में अभी थोड़ा आगे जाके वर्णन करते हैं। तो अमरत्व की खोज में देवता भी लगे, दानव भी लगे, सब लोगों ने उपाय खोजा, अलग-अलग उपाय करते करते अब इसी संसार में कुछ अच्छी अच्छी चीजें भी मिली। खोजना तो कुछ और चाह रहे थे, पर उसी खोज में चौदह विभिन्न प्रकार के श्रेष्ठ वस्तु निकले जिसको रत्न कहा गया। और इसी संसार में आपको बुराई रूपी विष भी मिलती है। विष का पान किया शिवजी ने। शिवजी ने विष का पान क्यों किया? कोई जाहिरी विष नहीं है, पर शिवजी के आलंकारिक माध्यम से ये बताया जा रहा है कि अच्छाई को तो हर कोई स्वीकार करता ही है। हमारे यहाँ एक कहावत कही जाती है ना, मीठा मीठा गप गप और कड़वा कड़वा थू थू। तो अच्छाई को स्वीकार करने वाला तो हर कोई हो सकता है, पर जो बुराई को भी स्वीकार करे, किसी की कमी को भी स्वीकार करे, तभी वो सबका कल्याण कर सकता है। हमारी सामान्य मनुष्य की आदत क्या होती है कि कोई अच्छा व्यक्ति है तो उसको अपनाते हैं, उसकी प्रशंसा करते हैं, और किसी में बुराई होती है तो उसको दुत्कारते हैं। शिवजी ने उस विष को भी गले में रखा है। गले में रखने का क्या तात्पर्य है कि उसको दुत्कार करके फेंका भी नहीं है और उस विष का असर अपने में होने भी नहीं दिया है। इसका तात्पर्य क्या हुआ? ये बैलेंस है। होता क्या है सामान्य रूप में, जो लोग थोड़े अच्छे होते हैं, थोड़े अच्छे, वे बुराई को दुत्कार देते हैं पूरी तरह से, इससे भी उसको कोई स्थान नहीं मिल पाता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उस बुरे व्यक्ति को अपना लेते हैं और उसके संगत में खुद भी बुरे बन जाते हैं। और वास्तव में जो सबका कल्याणकारी योगी होता है वह ऐसे व्यक्ति का भी इस तरह से सुधार करता है, ऐसे व्यक्ति को भी इस तरह से अपने साथ रखता है कि उसकी बुराई का असर स्वयं में नहीं होता और वह स्वयं जो बुरा व्यक्ति है या जो बुराई है वह भी उसके ऊपर हावी नहीं होने पाती। ये सबके कल्याण का मार्ग है। और शिव का अर्थ ही होता है जो सबका कल्याण करे। शिवु कल्याणी धातु से उसकी उत्पत्ति हुई है। तो समुद्र मंथन का रहस्य तो हमें पता चला। अब सवाल यह है कि क्या इन स्थानों में डुबकी लगाने से, चाहे आप प्रयागराज देखेंगे या फिर हरिद्वार, यहाँ दो जगह पर तो गंगा नदी है, फिर उज्जैन में जाएंगे तो वहाँ क्षिप्रा नदी है, क्षिप्रा नदी के तट पर है उज्जैन। और जो नासिक है वो जहाँ तक मुझे याद है नर्मदा नदी नहीं, गोदावरी नदी है वहाँ पर। तो दो स्थान पर गंगा है, बाकी स्थान पर दो अलग-अलग नदियां हैं। इसके अलावा भी कोई यमुना जी को तीर्थ समझता है, अन्य अनेक नदियों को तीर्थ समझते हैं, सोचते हैं कि गंगा स्नान करेंगे तो मुक्ति मिल जाएगी। मुक्ति मिलने का क्या तात्पर्य है? पहले तो मुक्ति की परिभाषा पता नहीं है, अमरत्व की परिभाषा पता नहीं है। इन स्थानों पर डुबकी लगाने से मुक्ति की प्राप्ति नहीं होती है, अमरत्व की प्राप्ति नहीं होती है। अमरत्व का तात्पर्य है कि जब हमें ये समझ में आए कि मृत्यु तो निश्चित है, परंतु जब हम उस परब्रह्म की पहचान करते हैं, परमात्मा की पहचान करते हैं और उसको पाने के लिए जब हम साधना से गुजरते हैं, हमारे अंदर के सभी विकार समाप्त हो जाते हैं और जन्म तथा मृत्यु के चक्र से हमें छुटकारा मिल जाती है। क्योंकि जन्म और मृत्यु का कारण क्या है? मृत्यु का कारण है जन्म और जन्म का कारण है संस्कार, कर्म के जो आशय हैं। जो भी हम कर्म करते हैं उन कर्मों के फल और उन फल के आधार पर जो आशय बनते हैं उसके आधार पर जन्म होता है, और उस जन्म मिला है तो मृत्यु होनी निश्चित है। लेकिन जब हमने ध्यान समाधि के मार्ग पर चलकर उस परमात्मा की प्राप्ति कर ली, स्वयं की शुद्ध अवस्था की प्राप्ति कर ली और ये जान लिया कि मैं ये शरीर नहीं हूँ, मैं तो शुद्ध बुद्ध चेतन हूँ, हमारे सारे कर्मों का क्षय हो गया, हमारे जितने भी कर्म रूपी बीज थे वो जल गए, तो दोबारा ऐसे कर्म होंगे ही नहीं जिसके लिए पुनः जन्म लेना पड़े। और जो उस अवस्था में पहुंचता है वह मृत्यु से डरता ही नहीं है। इसलिए वेद क्या कहते हैं? तमेव विदित्वाति मृत्युमेति नान्यः पंथा विद्यते अनाय। जो उस परमात्मा को जान लेता है वह मृत्यु से नहीं डरता है। और जानने का मतलब जानना कैसे? ज्ञान से अथवा विद्या से। सांख्य दर्शन का कथन है, ऋते ज्ञानात न मुक्ति। ज्ञान के बिना मुक्ति संभव नहीं है। कहीं भी डुबकी लगा लें, किसी भी गुरु के शरण में चले जाएं, हाँ गुरु के शरण में जाकर ज्ञान की प्राप्ति हो रही है तब तो ठीक है, लेकिन ये कह देना कि नहीं इनकी कृपा से हम, इनके आशीर्वाद से हम मुक्ति को प्राप्त हो जाएंगे, ये संभव ही नहीं है।
इसीलिए क्या कहा है वैदिक ग्रंथों का, वेदों का क्या कथन है? अविद्या मृत्युम तिर्वा विद्या अमृतम अश्नुते। विद्या ही वह अमृत है। कौन सी विद्या? विद्या तो दो प्रकार की है, एक भौतिक विद्या है और एक आध्यात्मिक विद्या है। भौतिक विद्या को अपरा विद्या कहा जाता है और आध्यात्मिक विद्या को परा विद्या कहा जाता है। और विद्या के विषय में कहते हैं सा विद्या या विमुक्त है। विद्या वही है जो हमें मुक्त कर दे, वही विद्या जो अमृत है, और वही विद्या जिसको हम ज्ञान भी कहते हैं, वही ज्ञान है जिसके लिए कहा जा रहा है। सांख्य दर्शन में कपिल मुनि कहते हैं रीति ज्ञानात न मुक्ति, ज्ञान के बिना मुक्ति संभव ही नहीं है। तो कुल मिलाकर मुक्ति पाने का एकमात्र मार्ग है विद्या। अब सवाल यह है कि जब विद्या से ही मुक्ति संभव है तो इन स्थानों में डुबकी क्यों लगाई जाती है? देखिए, डुबकी लगाने से तो मुक्ति नहीं होगी। जैसे पौराणिक मान्यता में यह कहा जाता है भीष्म पितामह किसकी संतान थे? हाँ जी, गंगा की। भीष्म पितामह गंगा और शांतनु की। अब लोग तो इसी नदी का नाम ले लेते हैं, नदी की संतान तो नहीं हो सकती। ये हो सकता है कि इस गंगा के किनारे किसी स्त्री का जन्म हुआ, उसका नाम गंगा रखा गया हो, पर पौराणिक मान्यता में तो वो नदी ही मानते हैं। अच्छा, उस हिसाब से भी देखा जाए तो गंगा पुत्र होने के बाद भी भीष्म क्या मुक्त हो पाए? उनको कर्मफल भोगना कि नहीं पड़ा? भोगना पड़ा कि नहीं पड़ा? सरसैया पर लेटे लेटे तड़पते रहे, तड़प तो रही होगी। हाँ, ज्ञानी थे, इस वजह से उस दुख को उन्होंने देखा, पर फिर भी दुख तो भोगना ही पड़ा, झेलना ही पड़ा। स्वयं भगवान के जो अवतार हैं वो अवतार भी कर्मफल के बंधन से मुक्त नहीं हो पाते। वाणी क्या कहती है? मोटो अवतार परशुराम जी तेना हजी बंध न छूटे। गुजराती भाषा की चौपाई है ये। क्या कहते हैं, जो परशुराम जी हैं वो भगवान विष्णु के बड़े अवतारों में से माने जाते हैं, लेकिन उन्होंने भी जो पुराणों में कहा जाता है कि 21 बार पृथ्वी को क्षत्रियों से खाली कर दिया था, उसके फल स्वरूप, क्योंकि हिंसा तो उनसे हुई, इसमें हो सकता है कि बहुत सारे निरपराध भी रहे हों, और उसके फलस्वरूप आज तक भी परशुराम जी की मुक्ति नहीं हो पाई है और सात चिरंजीवियों में से एक चिरंजीवी के रूप में आज भी वो तप करते रहे हैं कर्म फल से मुक्ति पाने के लिए। तो कर्म फल से मुक्ति तो इस तरह से नहीं हो सकती। कर्म फल की मुक्ति दो ही प्रकार से होती है। एक है कि उस या तो उसको भोग के खत्म किया जाए कर्म फल को, या फिर साधना इतनी की जाए कि वो समाप्त हो। इन दोनों विषयों में हमें ज्ञान की आवश्यकता होती है। और विशेष रूप से यदि आप भोग करके खत्म करते हैं, भोग के फिर से आशय बनते हैं, कर्माशय, क्योंकि भोग के संस्कार हैं, संस्कार के आधार पर कर्म बनते हैं और फिर कर्माशय। तो भोग के खत्म करेंगे तो फिर भी आपको जन्म लेना पड़ेगा। लेकिन यदि आप ज्ञान दृष्टि से, साधना के दृष्टि से समाप्त करते हैं, तब आप जन्म और मृत्यु के बंधन से मुक्त हो सकते हैं। सोचिए, कहते हैं कि एक बार नारद जी के मन में विचार आया, उन्होंने सोचा कि इतने सारे लोग गंगा जी में जाते हैं, स्नान करते हैं, ये सोच करके कि अपने पाप धुल रहे हैं, तो गंगा जी उस पाप को कहाँ रखती होंगी? पूछने के लिए गए, गंगा जी को पूछा कि आप पाप कहाँ रखते हो? गंगा जी ने कहा कि मैं क्यों रखूं, मैं तो समुद्र में छोड़ के आती हूं। फिर कहे अच्छा समुद्र को पूछने जाते हैं। समुद्र ने कहा कि मैं क्यों रखूं किसी का पाप, मैंने थोड़ी किया है। जब धूप की वजह से वाष्पीकरण होकर के जल बादलों के रूप में पहुंच रहा होता है, मैं कर्म फल भी उसके साथ साथ भेज देता हूं। फिर अब बादलों को पूछा कि तुम कर्म फल को कहाँ रखते हो? तो बोलते हैं कि मैं क्यों रखूं, जिस जिसका होता है उसके ऊपर बरसा के आ जाता हूं। तो कर्म फल हम धो नहीं सकते। चलिए ये तो एक कहानी है समझने के लिए, लेकिन इतना तो है कि कर्मफल को पानी से नहीं धोया जा सकता है। क्यों नहीं धोया जा सकता है? क्योंकि कर्म शरीर से नहीं होता है। शरीर तो कर्म करने का एक साधन मात्र है। पाप और पुण्य भावनाओं से है। भावनाओं से कैसे? जैसे उदाहरण के लिए एक डॉक्टर है, वो भी चीरफाड़ करता है, एक अपराधी है, वो भी चीरफाड़ करता है। शरीर से तो कर्म एक जैसा ही हो रहा है चीरफाड़ करने का, पर डॉक्टर को भगवान का दर्जा दिया जाता है और जो अपराधी है उसे राक्षस कहा जाता है। क्यों? दोनों में भावनाओं का फर्क है ना। एक की भावना बचाने की है, वो बचाने के लिए चीरफाड़ कर रहा है, दूसरे की भावना पीड़ा पहुंचाने की अथवा मारने की है, इसलिए वह चीरफाड़ कर रहा है। तो पाप और पुण्य भावनाओं से होता है। जैसे मान लीजिए कि आपने किसी को एक लाख रुपए दिए और उसमें भावना है सहयोग की। मान लीजिए कि ये एक ज्ञानपीठ संस्था है, शैक्षणिक संस्था है, आध्यात्मिक संस्था है। आपने आकर यहाँ एक लाख रुपए का दान दिया, आपके हृदय में ऐसी कोई लौकिक इच्छा नहीं है, केवल ये सोच करके कि चलो समाज के हित के लिए यहाँ शिक्षा का कार्य हो रहा है, आपने एक लाख रुपए दे दिया। दूसरा व्यक्ति आता है, वो देखता है कि आपने एक लाख रुपए दिया है, तो मन ही मन सोचता है कि ये एक लाख रुपए दे रहा है ना, मैं इससे ज़्यादा दूंगा ताकि इसका नाम छोटा हो जाए, मेरा नाम बड़ा हो जाए। वो पाँच लाख रुपए दे देता है। वैसे देखा जाए तो उसके पाँच लाख ज़्यादा दिखते हैं, पर परमात्मा तक किसकी भावना पहुंचेगी? सेवा की भावना से वहां अमाउंट नहीं पहुंच रहा है, एक लाख पांच लाख नहीं पहुंच रहा है, तो बाहर से शरीर से जो कृत्य दिख रहा है उससे पाप और पुण्य नहीं होता है। जो किया जा रहा है वो क्यों किया जा रहा है, उससे पाप और पुण्य होता है। तो नदी का जो जल है वह शरीर को तो धो सकता है, पर हमारे हृदय को नहीं धो सकता है, हमारे मन को नहीं धो सकता है। और पाप और पुण्य मन के द्वारा होता है। तो आप चाहे किसी भी नदी में चले जाइए, कहीं पर भी स्नान कीजिए, पानी का फॉर्मूला तो एक ही है ना। आप बाथरूम में नहा रहे हैं तब भी पानी का फॉर्मूला वही है, आप किसी नदी में जा कर के नहा रहे हैं तब भी फॉर्मूला यही है। हाँ, ये है कि जैसे मान लीजिए गंगा नदी का जल है, उसमें औषधीय गुण है, क्योंकि जिस स्थान से गंगा की उत्पत्ति हो रही है, जहाँ से गंगा आ रही है, वहाँ हिमालय के पेड़ पौधों में से, चट्टानों में से होते हुए जब निकलती है तो उसके पानी में ऐसे औषधीय गुण पाए जाते हैं। उसका लाभ तो है, लेकिन पाप धोने का फंक्शन उसमें भी नहीं है। सोचिए कि यदि पाप धुलने का फंक्शन होता, चार वेद, छह दर्शन, एकादश उपनिषद, इन सब ग्रंथों की आवश्यकता ही नहीं होती। एक ग्रंथ में से या फिर एकाध श्लोकों की रचना हो जाती जिसमें लिख दिया जाता कि गंगा जाओ नहा लो, मुक्ति हो जाएगी। ध्यान समाधि की क्या आवश्यकता, फिर ज्ञान लेने की क्या आवश्यकता। यदि किसी भी स्थान में केवल स्नान करने मात्र से मुक्ति संभव होती तो कृष्ण जी ये नहीं कहते कि अवश्य में वह भोक्तव्यम कृतम कर्म शुभाशुभ।
हर किए गए शुभ और अशुभ कर्म का फल भोगना ही पड़ता है। हाँ, आपने निष्काम भाव से किया है तो आप उस कर्म फल के भोग के बंधन में नहीं बंधेंगे। चाणक्य क्या कहते हैं? हम तो बचने की कोशिश करते हैं ना कि ऐसा करके टाला जाए, वैसा करके टाला जाए, ये दान किया जाए, पुण्य किया जाए तो पाप खत्म हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है। चाणक्य कहते हैं, यथा धेनु सहस्त्रेषु वत्सो गच्छति मातरम तथा यच्च कृतम कर्म कर्तारम अनुगच्छति। जैसे जैसे गायों का झुंड आपने देखा है। चलिए यहाँ तो मान लीजिए कि नौ दस गायें हैं और उनके कुछ बच्चे हैं। हजार गायों के बीच में भी एक बछड़ा अपनी माँ को पहचान करके उसके पीछे पीछे चला जाता है। इसी तरह से चाणक्य कहते हैं कि तथा यच्च कृतम कर्म कर्तारम अनुगच्छति, कर्ता के द्वारा किए गए कर्म भी उसके पीछे पीछे लगे रहते हैं। हाँ, कर्म के फल भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। संचित, प्रारब्ध और क्रियमाण तीन प्रकार के फल होते हैं। चलिए इस विषय में हम थोड़ा बाद में बात करेंगे। अभी के लिए ये समझते हैं कि केवल नदी में स्नान करने मात्र से या फिर कुछ दान पुण्य इत्यादि करने से या किसी व्यक्ति का आशीर्वाद लेने से पाप समाप्त नहीं होते। पाप का हिसाब अलग है, पुण्य का हिसाब ही अलग है। जैसे मान लीजिए कि आपने एक जगह से एक लाख रुपए का लोन लिया और कहीं से आप मजदूरी करके या व्यापार करके एक लाख रुपए कमा रहे हैं, ठीक है, लेकिन यहां तो रुपए का जब सवाल है तो आप एक लाख रुपए से चुका सकते हैं ऋण को, या जो लोन है, कर्ज है, उसको भर सकते हैं, पर आपका जो हिसाब किताब ही है अलग अलग है यदि, तो आप इधर से लोन लेकर के उधर का नहीं चुका सकते। जैसे जो हमने पाप किया है उसका फल अलग है और जो हमने पुण्य किया है उसका फल अलग है। पाप का फल अलग मिलता है, पुण्य का फल अलग मिलता है। लोग की आशीर्वाद मांगने जाते हैं अलग अलग संतों के पास। ये सोच लीजिए कि कोई भी संत, कोई भी साधु यदि ये कहता है कि तुम मेरे पास आओगे तो तुम्हारे पाप कर्म धुल जाएंगे, तो वहां पर मामला गलत है। दुनिया में बहुत सारे मत मतांतर हैं और जो ये लालच देते हैं कि तुम हमारे मत को स्वीकार करोगे तो तुम्हें पाप नहीं लगेगा, खुलकर के ही यदि बात करनी हो, ईसाई मत में देखा जाए, वो कहते हैं कि तुम परमेश्वर और बाइबल पर विश्वास लेकर के आओ तो तुम्हें पाप नहीं लगेगा। तुम्हारा पाप धोने के लिए ईसा मसीह ने अपना खून बहाया है, ऐसा वो बोलते हैं। अब लोग धर्म क्यों करते हैं? नब्बे प्रतिशत लोग पाप से डर के धर्म करते हैं, अपने भले के लिए नहीं, केवल पाप से डर करके धर्म करते हैं। अब जहां पाप का डर ही ना रहे तो ये तो अच्छा सौदा लगता है उनको, तो लालच में आ जाते हैं। जबकि बाइबल में खुद लिखा है कि जो तुम कर्म करते हो, जो तुम पाप करते हो, उसका फल तुम्हें भोगना ही पड़ता है। और उसमें तो इतने स्पष्ट रूप से वर्णन किया है कि जैसे वहाँ अलग-अलग कैटेगराइज करके वर्णन किया है कि बैल को मारने पे कैसा पाप लगता है, मनुष्य को मारने पे कैसा पाप लगता है, चोरी करने पर, झूठ बोलने पर कैसा पाप लगता है। हर प्रकार के अलग-अलग पापों का वर्णन है वहाँ पर। तो ऐसा कोई मत नहीं है, ऐसा कोई संप्रदाय नहीं है जिसमें ये बताया गया हो कि इस संप्रदाय में दीक्षित हो जाओगे, दाखिल हो जाओगे तो पाप धुल जाएंगे, पाप समाप्त हो जाएंगे या तुम्हें पाप नहीं लगेंगे। हाँ, ऐसा है, इतना अवश्य है कि जिन महापुरुषों ने किसी संप्रदाय को शुरू किया है, यदि सच्चे हृदय से उनके आदेश का भी पालन किया जाए तो हम पाप कर्म से स्वतः ही दूर हो जाएंगे। जैसे चाहे कोई भी मत हो, मान लीजिए ईसा मसीह ने जो उपदेश दिए हैं, कते परंपरा में दस धर्मादेश मानते हैं कि तुम झूठ नहीं बोलोगे, तुम चोरी नहीं करोगे, तुम परस्त्री गमन नहीं करोगे, तुम सातवें दिन, जिसको कते परंपरा में चाहे वो यहूदी हो, चाहे ईसाई हो, चाहे मुसलमान हो, ये सभी इस, इन दस धर्मादेश को मानते हैं। मूसा पैगंबर के समय में बताया हुआ। तो जो तीनों मत हैं, यहूदी, ईसाई और इस्लाम मत के, वो सातवें दिन के विषय में बात करते हैं कि सातवां जो दिन होगा वो न्याय का दिन होगा, परमात्मा सबका न्याय करेगा। इसलिए तीनों ये मानते हैं कि सातवें दिन को याद करके, अर्थात तुम अभी जो भी कर रहे हो उसका न्याय परमात्मा करेगा, इतना भी यदि ध्यान रख लिया जाए, मत मतांतर संप्रदाय के बंधन से कोई फर्क नहीं पड़ता है। यदि हमें इस बात का भी भय हो कि परमात्मा का न्याय हम सब के लिए, तो ऑटोमेटिक हम पाप कर्मों से दूर हो जाएंगे ना। इसी तरह से मान लीजिए कि हिंदू मत में एक उदाहरण, जैसे तो हजार से अधिक मत हैं, फिर भी मान लेते हैं कि कोई कृष्ण जी की पूजा करता है, पूजा तो कृष्ण जी की कर रहा है, प्रतिदिन गीता का भी पाठ करता है, और वह ये सोचता है कि मैं तो गीता का पाठ कर लेता हूं, मुझे पाप नहीं लगेगा, मैं पाप से मुक्त हो जाऊंगा। क्या यह संभव है? हाँ, गीता का यदि आचरण है जीवन में, तो मुक्ति संभव है। गीता के आचरण से मुक्ति संभव है। श्री कृष्ण जी ने जो उपदेश दिया है उसके आचरण से मुक्ति संभव है, पर केवल सुनने मात्र से नहीं। कोई भी मत मतांतर हो, आप यहाँ पर सब सुंदर साथ बैठे हुए हैं, कोई ये कहे कि बीतक की चर्चा सुन रहे हैं हम, हर वर्ष तो एक महीने की होती, इस बार अधिक मास की वजह से दो महीने की हो रही है। आपको कोई ये कहे कि आप दो महीने की बीतक सुन लो, आपको कर्म फल नहीं लगेगा, आप कर्म फल से मुक्त हो जाएंगे, पाप कर्म से मुक्त हो जाएंगे, तो आप समझ जाए कि झूठ बोल रहा है। हाँ, बीतक में जो बात लिखी है उसका आचरण करेंगे तो आप स्वतः ही गलत कर्म करेंगे नहीं, और जो पुराने कर्म किए हैं उन कर्मों को साधना के द्वारा धीरे-धीरे समाप्त करेंगे। नए संस्कार नहीं बनेंगे और पुराने संस्कार समाप्त हो जाएंगे। मुक्ति का एकमात्र उपाय यही है, जब तक हमारे कर्माशय समाप्त नहीं होते तब तक हम मुक्त नहीं हो सकते। फिर चाहे कुंभ के मेले में कितने भी डुबकी लगाए जाएं, चाहे अन्य समय में किसी भी तीर्थ स्थान में जाया जाए। अब सवाल ये है, क्योंकि प्रसंग चल रहा है हरिद्वार के कुंभ के मेले का, सवाल यह है कि इन स्थानों में मेले क्यों लगते थे अथवा इन तीर्थ स्थानों की महिमा क्या है? जब नदी में नहाने से मुक्ति नहीं हो रही है तो उनकी महिमा क्या है? महिमा यह है कि प्राचीन समय में जितने भी ऋषि मुनि होते थे उनके आश्रम ऐसे ही नदियों के किनारे बने होते थे, और लोग बाग जब भी कोई समस्या होती आध्यात्मिक दृष्टिकोण से तो वे इन आश्रमों में जाकर ज्ञान प्राप्त करते थे और उन समस्याओं का समाधान प्राप्त करते थे। इसीलिए उन स्थानों को तीर्थ कहा गया है। तीर्थ का अर्थ क्या होता है? जिससे तरा जाए, जिससे पार हुआ जाए। जना यही तरंती तानी तीर्थानी। तो ज्ञान के द्वारा ही पार हुआ जा सकता है। और यहाँ मैं जब ज्ञान की बात कर रहा हूं तो शब्द ज्ञान की बात नहीं कर रहा हूं। शब्द ज्ञान से पार होना होता किताब पढ़ लेते हो जाता है, शब्द ज्ञान के आचरण से। पर आचरण के लिए ज्ञान पहली सीढ़ी है ना, इसीलिए ज्ञान के द्वारा मुक्ति संभव है। और ये जो नदियों के किनारे बने हुए आश्रम थे वे ज्ञान का केंद्र हुआ करते थे, इसलिए इन स्थानों को तीर्थ कहा जाता है। और ऐसे स्थानों में मेले लगा करते थे। धीरे धीरे लोग उन कारणों को भूलते गए, बाह्य कारणों को पकड़ते गए कि यहाँ पर तो अमृत की बूंदें गिरी थी। सोचे कि अमृत की बूंदें गिरी होंगी, कौन से युग में गिरी होंगी, कितने समय पहले गिरी होंगी, और अगर गिरी होंगी तो फिर बारह वर्ष में एक बार क्यों?
ऐसा कोई नियम थोड़ी है कि बारह वर्ष में एक बार वो जो अमृत की बूंदें हैं वो बाहर की ओर आती होंगी। और यदि उन नदियों में अमृत की बूंदें होती तो वहाँ के मगरमच्छ, कछुए, घड़ियाल, ये सभी जलचर कब के अमर हो चुके होते। या फिर अगर उनमें डुबकी लगाने से मुक्ति होनी होती तो इन सब प्राणियों की मुक्ति हो चुकी होती। ये तो केवल सांकेतिक वर्णन है। उन स्थानों के किनारे पर ये ज्ञान के केंद्र हुआ करते थे, इसके अलावा और कोई महत्व नहीं है। आज तो ये स्थान भी हम लोगों ने क्या कर लिया, इतने विकृत कर लिए, इतने प्रदूषित कर दिए कि आज कोई भी व्यक्ति गंगा में जाइए, यमुना जी में जाइए, चाहे कोई भी नदियों में जाइए, देख करके वहाँ पर डुबकी लगाने का क्या, पास में जा कर के सांस लेने का भी मन नहीं करता है। चलिए हरिद्वार और उसके आसपास तो फिर भी साफ है, तब भी नगर पालिका की तरफ से जितने भी कचरे डलते हैं वो ऐसे ही जगहों पे डलते हैं। तो आज तो वैसे भी डुबकी लगाने योग्य रहे नहीं। हाँ, डुबकी लगानी हो तो ज्ञान रूपी गंगा में डुबकी लगाएं, उसका आचरण करें। अब 1735 का समय है, विक्रम संवत 1735 का। वर्तमान में कौन सा समय चल रहा है अभी? विक्रम संवत 2080, अर्थात आज से 345 वर्ष पूर्व की यह घटना है। श्री जी साहब अब पहुंचे हैं कुंभ के उस मेले में, जहां सभी लोग इसी विचार के साथ में आए हैं कि हमारी मुक्ति हो जाए, हमारा कल्याण हो जाए। और उनमें कौन-कौन से लोग हैं? हरिद्वार के मेला में चार संप्रदाय ताही। सबसे पहले वैष्णव के चार संप्रदायों का नाम लिया गया। चार संप्रदाय हैं रामानुज, निमानुज, विष्णु श्याम और माधवाचार्य। निमानुज संप्रदाय को निम्बार्क भी कहा जाता है। इसी तरह से षट दर्शन भी तहां मिले। छह दर्शन के जो आचार्य हैं, छह दर्शन तो सबको पता ही होंगे, सांख्य, वैशेषिक, न्याय, मीमांसा, वेदांत और योग, ये छह दर्शन है। उन दर्शनों के आचार्य भी वहां पर उपस्थित हैं। दर्शन के जो लिख-, लिखने वाले ऋषि नहीं, उन दर्शनों के विद्वान। इसी तरह से दस नाम सन्यासी भी वहां पर हैं। दस नाम सन्यासी कौन कौन से हैं? तीर्थ, आश्रम, वन, अरण्य, गिरी, पर्वत, सागर, पुरी, भारती और सरस्वती। ये दस नाम हैं सन्यासियों के। दस नाम सन्यासी का तात्पर्य क्या है कि अलग-अलग युगों में सन्यास के अलग-अलग आचार्य माने जाते हैं, प्रमुख आचार्य, जिसमें कलयुग के तीन प्रमुख आचार्य हुए सन्यास मत के, गौड़, गोविंद और शंकराचार्य जी, आदि शंकराचार्य जी। आदि शंकराचार्य जी ने चार स्थानों में चार मठ बनाए, जैसे गोवर्धन मठ है, श्रृंगेरी मठ है, जोशी मठ है, इस तरह से।
चार मठ में अपने चार शिष्य रखे और उन चार शिष्यों के भी जो शिष्य हुए दस शिष्य प्रमुख, इनका नाम रखा गया गुण के हिसाब से। तीर्थ का गुण है, आश्रम का गुण अलग है, ठीक है। इस तरह से वन, अरण्य, गिरी, पर्वत, सागर, पुरी, भारती, सरस्वती, सबके अलग अलग अर्थ हैं। आगे प्रसंग आएगा, उस प्रसंग के हिसाब से व्याख्या होगी। तो दस नाम सन्यासी वहां पर हैं। फिर है चार वर्ण चार आश्रम, चारों वर्णों के लोग हैं। चार वर्ण कौन कौन से हैं? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, ये चार वर्ण हैं। हम पहले भी सुन चुके हैं कि चार वर्णों की वास्तविकता क्या है। जन्मना जातिवाद सही है कि गलत है, ये हम पहले सुन चुके हैं। हाँ, वहां पर चारों वर्णों के लोग उपस्थित हैं। साथ ही चार आश्रम भी हैं। चार आश्रम कौन कौन से हैं? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, ये चार आश्रम के लोग हैं। इसका मतलब ये है कि लगभग लगभग हर प्रकार के लोग वहाँ प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। आश्रमों का प्रतिनिधित्व करने वाले हैं, वर्णों का प्रतिनिधित्व करने वाले हैं, इसी तरह से दर्शन का, सन्यासियों का, सभी लोग वहाँ हैं। अब सबने श्री जी को देखा, साथ में कुछ सुंदर साथ भी हैं। श्री जी किसी लौकिक वेशभूषा के बंधन में नहीं है, क्योंकि हम पहले दिन से ही सुनते आ रहे हैं कि वास्तव में जो धर्म है वह किसी भी वेशभूषा और भाषा के बंधन में नहीं होता है। वेशभूषा और भाषा भौगोलिक परिस्थिति के आधार पर भिन्न भिन्न हो सकती हैं, भाषाओं के कारण भिन्न हो सकते हैं, वेशभूषा अपनाने के कारण भिन्न हो सकते हैं, अलग-अलग स्कूल यूनिवर्सिटी के ड्रेस कोड अलग-अलग हो सकते हैं, अलग-अलग रंग के अलग-अलग तात्पर्य हो सकते हैं, पर परमात्मा और अध्यात्म इन सब से अलग है। अब श्री जी वहां पर एक सामान्य वेशभूषा में, उस समय की जो संन्यास की वेशभूषा मानी जाती थी या जिसको देख करके कहते थे कि ये धार्मिक वेशभूषा है। उदाहरण के लिए अभी मैंने ये धोती और कुर्ता पहन रखा है, यदि मैं बाहर निकल जाऊं बाजार में इसी वस्त्र में, सब लोगों के मन में कहीं ना कहीं ये होगा कि अच्छा ये धार्मिक व्यक्ति है। किसी किसी के मन में ये भी हो सकता है कि जैसे, क्योंकि आजकल तो वेशभूषा भी बहुत बदनाम है, साधुओं का चोला भी बहुत बदनाम है, तो कईयों के मन में ये भी हो सकता है कि पता नहीं कैसे साधु हैं, अभी तो उम्र भी कम लगती है, इस उम्र में ये सब करने की क्या ज़रूरत है। किसी के मन में ये भी हो सकता है कि काम करना ना पड़े, कमाने की चिंता ना हो, इसलिए साधु बन करके चले। अलग-अलग तरह की विचारधारा होती है, पर फिर भी अमूमन अधिकांश लोग सोचेंगे कि ये किसी न किसी रूप से धर्म से जुड़ा हुआ है।
और वहीं व्यक्ति में ही हूँ। यदि मैं पैंट शर्ट पहन करके, जीन्स पहन करके बाहर निकलूं तो लोग क्या सोचेंगे? देखेंगे, इग्नोर करेंगे या सोचेंगे कोई है बस। कोई धार्मिक जो वेशभूषा है वो कहीं ना कहीं आकर्षण का केंद्र होता है, क्योंकि कम लोग ऐसा पहनते हैं। पर चाहे मैं जीन्स पहन लूं, चाहे मैं धोती पहनूं, यदि मुझ में धार्मिक संस्कार हैं तो मैं धार्मिक ही हूं, और यदि मुझ में धर्म के संस्कार नहीं है तो चाहे धोती पहन लूं, चाहे सिर मुड़वा लूं, या फिर लंबी लंबी जटाएं रख लूं, गले में सौ मालाएं धारण कर लूं, मैं धार्मिक नहीं हूं। केवल वेशभूषा से नहीं होता है। हाँ, वेशभूषा पहनने के बाद जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। कैसे जिम्मेदारी बढ़ती है कि एक सामान्य व्यक्ति जो साधारण वेशभूषा में रहता है, वो व्यक्ति यदि किसी चाट की दुकान के सामने खड़े होकर के कुछ खा रहा है, उसको कोई देखता नहीं है। लेकिन यदि कोई धार्मिक वेशभूषा पहना हुआ है, चाहे सन्यासी का हो, चाहे फिर इस तरह का वेशभूषा हो, ऐसा पहन करके यदि मान लीजिए कि किसी थिएटर के फिल्म हॉल के बाहर भी किसी कारण से खड़ा रहता है, तो अधिकांश लोग इस तरह से जज करते हैं कि साधु होकर के पिक्चर देख के आ रहा है, भले अंदर गुस्सा भी नहीं हो। तो ऐसे में और अधिक संभल करके चलने की आवश्यकता होती है, क्योंकि जो काले रंग की दीवार है ना, उस पर कोई भी रंग चढ़ाना मुश्किल होता है, पर सफ़ेद रंग में एक छींटा भी दूर से दिख जाता है। तो जिम्मेदारी बढ़ती है, वो अलग है, पर वेशभूषा धर्म का स्वरूप नहीं है। कोई भी प्रकार की वेशभूषा हो, किसी भी प्रकार की, केवल उसको पहनने मात्र से कोई धार्मिक नहीं हो जाता। जैसे मान लीजिए कि आप में से बहुत सारे लोग बैठे हैं, सफ़ेद वस्त्र भी पहने हैं, मान लीजिए कि मेरी तरह ही सफ़ेद धोती कुर्ता पहना करके आपको यहाँ पर बैठाया जाए और बोला जाए कि इस विषय में इस तरह से आपको बोलना है, केवल कपड़ा पहनने से तो नहीं बोल पाएंगे ना। मैं बोल रहा हूँ इसका कारण कुछ अलग ही है, कहीं ना कहीं अध्ययन किया होगा, स्वाध्याय किया होगा, कुछ ना कुछ व्यक्तिगत अनुभव भी होगा, तब मैं बोल पा रहा हूँ। केवल वेशभूषा पहनने से तो नहीं होता है। और यही ज्ञान मैं किसी भी वेशभूषा में बोल सकता हूँ। हाँ, प्रभाव अलग अलग होता है, उसके पीछे लोगों की मानसिकता है। इसी तरह से श्री जी भी किसी भी वेशभूषा के बंधन में थे नहीं, सामान्य वेशभूषा थी, गृहस्थ वाली ही। अब उनको देख करके, क्योंकि साथ में कुछ और भी सुंदर साथ थे, युवक युवा सुंदर साथ हैं, तो वहाँ जितने भी साधु उपस्थित हैं, दर्शन के आचार्य हैं, संन्यास मत के आचार्य, सब ये सोच रहे हैं कि ये कौन से संप्रदाय के लोग आ गए, क्योंकि लोग वेशभूषा से संप्रदाय जांचते हैं ना। वैष्णवों की वेशभूषा अलग होती है, ठीक है, इसी तरह से शैवों की वेशभूषा अलग होती है, दिगंबर नागाओं की वेशभूषा अलग है, इसी तरह से जैनियों की, बौद्धों की वेशभूषा अलग है। उन्होंने सोचा कि ये तो कुछ अलग सी वेशभूषा लग रही है, ये कौन से संप्रदाय के लोग होंगे, क्योंकि लोग भी ज़्यादा है, भीड़ है, या तो ये किसी संप्रदाय के ऐसे लोग हैं जो नया नया शुरू हुआ है, या फिर ये औरंगजेब के भेजे हुए गुप्तचर भी हो सकते हैं, क्योंकि औरंगजेब का राज्य चल रहा था। और औरंगजेब ऐसा था कि कई हिंदू मंदिर उसने तोड़वाए थे, कई ऐसे मेले पर वो कर वसूली करता था। तो लोगों ने सोचा कि कहीं औरंगजेब के भेजे हुए सैनिक तो नहीं हैं जो हमारे मेले को बाधित करने के लिए आए हैं। तो उन सब लोगों ने श्री जी को प्रश्न पूछा कि आप तो बिल्कुल नए लगते हैं, आपका ये जो संप्रदाय है वो नया लगता है, आप बताइए कि आप किसको मानते हैं। अब श्री जी ने उत्तर नहीं दिया, श्री जी ने काउंटर क्वेश्चन किया, श्री जी ने प्रश्न पूछा, कहते हैं तब कहे वचन श्री राज ने, तुम प्राचीन पुरातम सो कहो हमें समझाए के आपनो इष्ट जो धर्म। श्री जी ने कहा कि महात्मा जनों, मैं नया हूं ऐसा आपको लग रहा है, पर आप तो प्राचीन हैं, आप पुरातन हैं, तो आप अपने इष्ट के विषय में बताइए, आपका धर्म क्या है उसको बताइए। आपका धर्म का मतलब यहाँ सिद्धांत से है कि किसका आचरण करते हैं, क्योंकि धर्म तो वास्तव में एक ही है। अब सबका अलग-अलग धर्म हो जाए तो गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि जैसे धर्म का मतलब होता है गुण अथवा स्वभाव, धर्म का अर्थ है जिसको धारण किया जाए, ध्रिय धारणी धातु से धर्म शब्द बनता है। जैसे जल का धर्म अपना अलग है, ऐसा नहीं है कि आपने नाम अलग रख लिया, कोई जल को जल कह रहा है तो उसका स्वभाव बदल जाएगा, कोई पानी कह रहा है स्वभाव बदल जाएगा, कोई अम्बु कह रहा है, वारी कह रहा है, वाटर कह रहा है, आब कह रहा है, धर्म थोड़ी बदल रहा है उसका। इसी तरह से शब्द अलग-अलग हो सकते हैं, पर धर्म एक ही रहता है। धर्म सनातन है। मनुष्य में जो स्वाभाविक गुण होने चाहिए, सनातन अर्थात सृष्टि के प्रारंभ से अथवा प्रवाह रूप से अनादिकाल से, वास्तव में वही धर्म है। तो यहाँ जो अपने इष्ट के विषय में, अपने धर्म के विषय में बताइए ऐसा कहा जा रहा है, उसका तात्पर्य है कि आप किस सिद्धांत को मानते हैं, आप किन नियमों को मानते हैं, और वो आप हमें कैसे समझाएं। क्रोध अहम को छोड़ के चित्तसों कहो समझाए।
कि आप हमें सवाल पूछ रहे थे, हमने उल्टा आपसे सवाल पूछ लिया, इससे आप क्रोधित मत होना, अपने अहम को छोड़ करके दिल से हमें समझाना और यथार्थ बात समझाना, और ऐसे नहीं कि मनगढ़ंत हो। कैसे समझाना? कहो यथार्थ वेद ले, वेदों में जो कहा है, धर्म ग्रंथों में जो कहा है, उसका आधार लेकर के हमें समझाना। और कहते हैं अपनो दृढ़ाव जो होए सो हमको देव बताए, तापर सक हमें हो वहीं सो तुम देव मिटाए। कि आप अपने जिस मत पर दृढ़ हैं उसके विषय में आप समझाना, और साथ में जो भी संशय होंगे मुझे, मैं वो संशय भी आपसे पूछूंगा और उस संशय का भी आप निवारण करना। तो हो सकता है कि मैं आपके मत को समझूं और आपका मत यदि मुझे जचा, ऐसा लगा कि ये सत्य है, तो मैं स्वीकार भी कर लूं। इस तरह से श्री जी ने प्रश्न पूछा। तो सबसे पहले, अब क्योंकि चार वैष्णव के संप्रदाय हो गए, छह दर्शन के आचार्य हो गए, दस नाम सन्यासी हो गए, तो इनमें से सबसे पहले वैष्णव मत में से रामानुज संप्रदाय के व्यक्ति सबसे पहले आए, रामानुज संप्रदाय के आचार्य। रामानुज मत आज से लगभग बारह तेरह सौ वर्ष पहले दक्षिण भारत में से शुरुआत हुई है इसकी। रामानुज जी एक बहुत अच्छे संत थे। उनके गुरु ने उन्हें एक बार ये कहा कि कोई मंत्र दिया कि ओम नमो भगवते वासुदेवाय, और कहा कि ये मंत्र ऐसा है कि तुम इसको जप करना पर किसी को बताना नहीं। उनके अनेक शिष्य थे जिनमें से रामानुज की प्रतिभा को देख करके गुरुजी सबसे अधिक उनसे स्नेह करते थे। उनके आचरण को देख करके भी वो सोचते थे कि ये मेरा भविष्य का उत्तराधिकारी बनेगा, तो इसलिए उन्होंने ये मंत्र दिया और साथ में कहा कि किसी को मत बताना। और कहते हैं कि इस मंत्र का जप करोगे तो तुम्हारी मुक्ति हो जाएगी, और किसी दूसरे को बताओगे तो तुम्हें पाप लगेगा, नरक भोगना पड़ेगा। इतना समझा करके गुरुजी कहीं चले गए। रामानुज जी ने क्या किया, वो बालक ही है, अभी किशोर अवस्था में है। उन्होंने सब लोगों को बुलाया, जितने लोगों को बुला सकते थे, मंदिर पर ऊंचाई पर चढ़ करके, चबूतरे पर चढ़ करके जोर जोर से आवाज लगाई। लोगों ने देखा, उनका ध्यान आकर्षित हुआ तो पास में आकर के खड़े हो गए बात सुनने के लिए कि चलो सुने तो क्या कहना चाह रहा है। उन्होंने सबको ये मंत्र सुना दिया और बोले कि तुम अगर यदि मुक्ति पाना चाहते हो तो इस मंत्र का जप किया करो। सबको सुनाए, जितने लोगों को बता सकते थे। शाम के समय में आचार्य जी आए, गुरुदेव तो गुरुदेव ने पूछ, गुरुदेव को उनके शिष्यों ने बताया, जो शिष्य उनसे थोड़ी ईर्ष्या भावना रखते थे, उनसे बताया कि आप तो रामानुज की प्रशंसा करते रहते हैं और इसने आपकी आज्ञा का उल्लंघन किया है, इसने तो ऐसा जो दैवीय मंत्र है जो सबको मुक्ति देने वाला है वो सबको बता दिया है, अब ये नरक में जाएगा। गुरुदेव ने रामानुज जी को बुला करके थोड़ी डांट लगाई पहले कि तुमने ऐसा क्यों किया, क्या तुम्हें नरक में जाना है? रामानुज जी कहते हैं कि गुरुदेव, आपने कहा कि ये मंत्र सबको मुक्ति दिलाने वाला है, यदि मेरे एक के नरक जाने से इतने सारे लोगों की मुक्ति होती है तो मुझे नरक जाना स्वीकार है। अब वैसे तो नरक किसी ज्ञान को दूसरों तक पहुंचाने से नरक कैसे जाया जाता है? ज्ञान तो बांटने का ही कार्य करना चाहिए। हम क्या कहते हैं? व्यय कृते वर्धते एव नित्यम विद्याधनम सर्वधन प्रधानम। अपूर्व को अपि कोशोयम विद्यते तव भारती व्ययतो वृद्धि मायाति क्षय मायाति संचयात। जो विद्या है वो तो बांटने से बढ़ती है और संचय करने से उसका क्षय होता है। तो कोई ज्ञान दूसरों को देने से या कोई ऐसा मंत्र भी हो, यदि मंत्र का ऐसा कोई, मंत्र में ऐसी कोई शक्ति नहीं होती है। मंत्र में शक्ति कब आती है? शक्ति मंत्र में नहीं आती है। उस मंत्र के भाव को समझते हुए जब आप निरंतर उसको दोहराते हैं, उस मंत्र के शब्द के अर्थ के भाव में आप भावित हो जाते हैं, तो शक्ति तो आपके मन में होती है। योग दर्शन क्या कहता है? तद जपस तदर्थ भावनम, अर्थ का भाव करते हुए जप करना चाहिए। तो ये जो बात है कि मंत्र देने से नरक मिल जाएगी, वो बात तो वैसे भी झूठी थी। तो गुरुदेव काफी प्रभावित हुए, रामानुज जी से पहले से ही प्रभावित थे, और शिष्य जो सोच रहे थे कि इनको दंड मिलेगा, दंड भी नहीं मिला। तो ये रामानुज आचार्य हैं, संत तो अच्छे हैं, और उनके द्वारा वैष्णव मत के इस रामानुज जो पंथ है उसका प्रारंभ हुआ, इसीलिए उसको रामानुज मत कहा जाता है। अब उनके आचार्य ने सबसे पहले अपनी पद्धति बताई। अब क्योंकि समय हो चुका है और प्रसंग काफ़ी लंबा है आगे, कल की चर्चा में हम सुनेंगे कि रामानुज मत, साथ में निमानुज, विष्णु श्याम, माधवाचार्य, ये वैष्णव के चारों मत की पद्धति क्या है, किसको मानते हैं, उस पद्धति में वेदों के हिसाब से, दर्शन उपनिषद के हिसाब से या भागवत के ही हिसाब से क्या त्रुटियां हैं, साथ में दस नाम सन्यासी की विधि क्या है, उसमें क्या त्रुटि है, छह दर्शन की जो पद्धति है, छह दर्शन का जो सिद्धांत है वो क्या है, उसमें क्या त्रुटियां हैं, और साथ में उसके बाद श्री जी निजानंद दर्शन की पद्धति बताते हैं, तो उसमें क्या विशेषता है। दोनों चीज़ों का तुलनात्मक अध्ययन करके हम कल और आने वाले दिन की, क्योंकि कल एक दिन में ये प्रसंग पूरा नहीं होगा, परसों का भी समय लगेगा, तो आने वाले दिनों में हम इसकी चर्चा सुनेंगे। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए।
तब बोले रामानुज, सब शास्त्र वेद मत इष्ट, कहूँ अगोचर पंथ सही, देखो अपनी दृष्ट, देखो अपनी दृष्ट। बोलो श्री प्राणनाथ। प्रणाम।